Hello friends, welcome from dream fantasy. And आज हम डिस्कस करेंगे कि हम लोग ग्रैंड लीग को किस तरीके से क्रैक कर सकते हैं एंड ग्रैंड लीग को किस तरीके से विन कर सकते हैं रेगुलरली। नोटा एक बार, मैं एक बार की बात नहीं करूँ, हम लोग रेगुलर एक मेथड लगा के किस तरीके से एक बेस्ट मेथड हो सकती है ग्रैंड लीग प्ले करने की, हम लोग को कितनी टीम्स के साथ प्ले करना चाहिए एंड क्या क्या माइंड में थॉट्स होना चाहिए ग्रैंड लीग प्ले करते टाइम, ठीक है ना। तो हम लोग फुल डिस्क्राइब करेंगे कि ग्रैंड लीग को किस तरीके से क्रैक कर सकते हैं and four by four method के साथ एक एग्जाम्पल भी लेंगे एंड एक जो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की न्यू सीरीज आ रही उसके लिए टीम बना के दिखाएंगे एंड जो एशिया कप का फाइनल हुआ है उसको एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे कि हमारी प्रिडिक्शन कितनी सही बैठी है उस पर, ठीक है ना। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो बिल्कुल आप चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें अगर आप अच्छा अमाउंट विन करना चाहते हैं Dream11 में तो, ठीक है। तो ओपन करते हैं हम अपना Dream11 का इंटरफेस, ठीक है। जब तक Dream11 का इंटरफेस ओपन हो रहा है तब तक आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड खासकर हम लोग ड्रीम ग्रैंड लीग के लिए मेहनत करते हैं एंड हम लोग चाहते हैं कि हमारी फैमिली से बंदा निकले जो dream fantesy से हो एंड ग्रैंड लीग विन करे, ठीक है। तो सबसे पहले फोर बाई फोर मेथड का हम लोग एक सिनेरियो देखते हैं, एक बेस देखते हैं, क्या बेस लेके हम लोग टीम बनाते हैं, ठीक है। एक मेथड है, आप पूरी वीडियो वॉच करेंगे तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। So please I request you, आप पूरी वीडियो भी वॉच कीजिए, फिर आप समझेंगे कि किस लेवल की प्रिडिक्शन है, ठीक है ना। तो हम लोग सबसे पहले फोर प्रिडिक्शन करते हैं एंड फोर प्रिडिक्शन लेके ही स्टार्ट में उतरते हैं, इसलिए फोर बाई फोर मेथड नाम है। एंड बहुत सी चीज़ें आप देखेंगे फोर बाई फोर में क्या होता है, ठीक है। फर्स्ट प्रिडिक्शन हमारी होती है कि हम लोगों को फिक्स टर्म में pitch report, players report, first match ज़्यादा नहीं लगाएंगे हम लोग कभी भी, कोई भी सीरीज हो, कप हो, लीग हो, पहला मैच कभी हैवी नहीं लगाइए, सभी टीम्स के एक एक मैच हो जाने दीजिए, तभी सही अपॉर्चुनिटी बनती है, ठीक है। तो पहला मैच प्ले नहीं करके हैवी एंड उसके बाद पिच रिपोर्ट, खासकर पिच रिपोर्ट, प्लेयर्स कंडीशन आप पूरी वॉच करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज़, कभी भी सेम टीम के ओपनर्स को टी ट्वेंटी में कैप्टन vice-captain नहीं रखना है, vice-captain एंड कैप्टन नहीं रखना है। सपोज इंडिया में रोहित शर्मा विराट कोहली उतर रहे हैं तो ना रोहित शर्मा को कैप्टन ना विराट कोहली को वाइस कैप्टन, एक टीम में। ऐसा नहीं कि आप रोहित शर्मा कैप्टन बनाए तो Virat Kohli vice captain, Virat Kohli vice captain तो रोहित शर्मा कैप्टन, ठीक है। ये चीज़ बिल्कुल नहीं, किसी टीम में दोनों ओपनर्स को लेके कैप्टन vice-captain नहीं जाएंगे, ठीक है ना। तो इससे हमारी टीम के काउंट कम होंगे, हम लोग किस तरीके से प्रिडिक्शन बनाएंगे, ठीक है। ये कंडीशन है हमारी। थर्ड कंडीशन हमारी होती है कि जैसे अगर आप रोहित शर्मा को कैप्टन बना रहे हैं, ठीक, अपनी टीम में, तो आप भुवनेश्वर कुमार को वाइस कैप्टन बनाइए। अगर पिच कंडीशन आपने निकाली, पिच निकलती है फास्ट पिच, ठीक है, तो आप रोहित शर्मा के साथ भुवनेश्वर कुमार को बनाइए। मतलब एक पेसर्स को बना रहे हो तो सेम टीम का बनाइए, ये नहीं कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया की सीरीज है आपको लगा कि नहीं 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 रोहित शर्मा अच्छा खिलाड़ी है, ठीक है। एंड इस तरफ से देखा जाए ऑस्ट्रेलिया से अच्छा बॉलर है मिचेल स्टार्क या जोश हेजलवुड, तो आप रोहित शर्मा को बना दीजिए कैप्टन एंड मिचेल स्टार्क को बना दीजिए वाइस कैप्टन। तो ये कभी नहीं करना हम लोगों को, ठीक है। एक टीम से कभी भी अपो से ही निकलेंगे, अपोजिट साइड से कभी बॉलर्स के साथ हम लोग कभी नहीं जाएंगे, ठीक है ना। तो ये चीज़ बिल्कुल अलर्ट रहेगी, ये हमारी कंडीशंस हैं, इस चीज़ को हम लोग लेके चलेंगे तभी हम लोग अच्छी एक अमाउंट बिल्ड कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो इन कंडीशंस को याद रखना है हम लोगों को कि किस कंडीशन में बनाना है। एंड देखिए ये थ्री आप बिल्कुल लिख लीजिए, ये याद रखिए, ठीक है। एंड अब हमारी देखते हैं फोर बाई फोर मेथड का दूसरा चैप्टर क्या होता है, ठीक है। फोर बाई फोर में क्या होता है, एक टीम में ग्यारह प्लेयर्स होते हैं, दोनों टीम्स के मिलाए हो गए बाईस प्लेयर्स, ठीक है। बाईस प्लेयर्स में से हम लोगों को फिक्स टर्म में एक पुराने प्रीवियस रिकॉर्ड देख के, पिच कंडीशन देख के फोर प्लेयर्स निकालना है जो बिल्कुल हम लोग किसी टीम में नहीं पिक करेंगे। फोर प्लेयर्स निकालना है आपके लिए, इसकी पे पूरी मेहनत होना चाहिए। ये खासकर प्रीवियस रिकॉर्ड जैसे कभी भी आप लगाते हैं, ठीक है, तो जैसे पुराने में कोई प्लेयर शतक मार गया तो उसके बहुत कम चांस होते रेयर केस कि वो सेकंड पारी में भी शतक मारे, ठीक है। अगर कोई प्लेयर सेकंड में भी शतक मार देना जरूर हमारा एक में लॉस होगा, लेकिन हम लोग थर्ड में इसको बिल्कुल ड्रॉप ही करके चलेंगे, खासकर बीसों टीम्स में, ठीक है। तो ये जैसे अब बाईस प्लेयर्स होते हैं तो बाईस में से हम लोग को फोर ड्रॉप करके चलना है बिल्कुल ही, ठीक है। तो अब हम लोग के बचेंगे कितने, अठारह प्लेयर्स। अठारह प्लेयर्स से हम लोग सिलेक्शन करेंगे अपनी ड्रीम टीम में, ठीक है ना। एंड हम लोग अठारह प्लेयर्स की टीम बनाएंगे, यानी टीम्स तो होगी ग्यारह की, बट इन अठारह में से ही पिक करेंगे एंड ड्रॉप करेंगे जिसको भी करेंगे। ये चार प्लेयर्स अगर जो हम लोग जो भी ड्रॉप करेंगे उसको किसी भी टीम में पिक नहीं करेंगे, किसी भी पिक में, क्योंकि अगर ये चार में से हमारे तीन प्लेयर्स भी अगर बिल्कुल सही बैठते हैं हिसाब किताब, तो हम लोग बहुत अच्छी लोगों से लीड ले जाएंगे। क्योंकि सपोज़ कीजिए आप कि आपने चार प्लेयर्स निकाले जिसमें से तीन प्लेयर्स सेवेंटी फाइव परसेंट या एट्टी परसेंट के ऊपर वाले थे, ठीक है। तो आपका फेवर क्या होगा कि जो पर्सन इनको लिए, जैसे आपने रोहित शर्मा को लिया और रोहित शर्मा दो तीन रन बना के आउट हो गए, तो रोहित शर्मा को एट्टी परसेंट आदमी लिए हैं, बीस परसेंट कैप्टन बना है। आप ऐसे प्लेयर्स को जितना ड्रॉप कर देंगे तो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। तो चाहे चार प्लेयर्स में आपको ज़रूर मेहनत लगेगी, आपको सोचना पड़ेगा, लेकिन वो बहुत फेवर का होगा हमारे, ठीक है ना। तो ये चार प्लेयर्स हम लोग कभी भी ऑल टाइम ड्रॉप करके चलेंगे, ठीक है, वो निकालना है, ठीक है। First of one. Second is one, हमने चार प्लेयर्स निकाल दिए, ठीक है। अब हम लोगों को उन सोलह प्लेयर्स, जो सोलह प्लेयर्स हैं उनमें से चार कैप्टन के लिए पिक करना है। चार प्लेयर्स कोई भी आपको निकाल लेना कैप्टन के लिए, ठीक है ना, कि कौन हमारे कैप्टन बन सकते हैं इसमें से चार, बिल्कुल सोच समझ के चार निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। आप निकाल लोगे कि ये है ये, क्योंकि ये जो हमारा फोर बाई फोर मेथड है वो एक ट्वेंटी टीम्स का फॉर्मेट है, ठीक है, क्योंकि आप एक टीम से कभी भी ग्रैंड नहीं जीत सकते। मैं आपको बिल्कुल मैं क्लियर बोल देता हूँ। हाँ, एक्सेप्शन होते कुछ लोग, कुछ लोग अपवाद निकल जाते, बट एक टीम से आप कभी Grand League नहीं जीत सकते, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ क्यों। आपने एक टीम बनाई, इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच है, आप कैप्टन बना देंगे उसको हार्दिक पांड्या को, वाइस कैप्टन बना देंगे ग्लेन मैक्सवेल को, बिल्कुल सेफ। तीस परसेंट कैप्टन, बीस परसेंट वाइस कैप्टन, पचास परसेंट तो यही हो गया। जिसके साथ पब्लिक गई उसके साथ आप चले गए, तो आप कहाँ से जीतेंगे? आपको कुछ अलग लेके आना पड़ेगा। तो इन दोनों से बाहर निकल के जब आप देखेंगे ना, तो हमारी दो तीन टीम्स तो इसी टाइप से हो जाती हैं कि Hardik Pandya captain, Glenn Maxwell vice captain, Glenn Maxwell captain, Hardik Pandya vice captain, या हार्दिक पांड्या कैप्टन तो रोहित शर्मा या विराट कोहली वाइस कैप्टन, या मैक्सवेल कैप्टन तो रोहित शर्मा या विराट कोहली वाइस, बिल्कुल सेफ। इसके अलावा हम लोग कुछ जाते ही नहीं है कि बड़े प्लेयर्स को ड्रॉप करें या नहीं करें। तो इस हिसाब से ये ट्वेंटी टीम्स का फॉर्मेट है। तो एंड आप हाँ शॉर्ट करके दस टीम्स पे भी आ सकते हैं, एट टीम्स पे भी आ सकते हैं, हाँ, लेकिन मैं ये ट्वेंटी टीम्स के लिए बनाया गया फॉर्मेट है ये, ठीक है ना। तो किस तरीके से चार हमारे प्लेयर्स हमने ड्रॉप करे, चार कैप्टन पिक कर लिए, चार कैप्टन पिक कर लिए आपने। अब चार कैप्टन को आपको अल्टरनेट करके जब टीम बनेगी तो एक प्लेयर्स आपको एवरी टीम में न्यू रखना है। न्यू मतलब जो शॉर्ट परसेंटेज हो, जिसके लिए बीस परसेंटेज हो, दस परसेंटेज सिलेक्शन परसेंटेज हो, उसको आपको जरूर पिक करके चलना है। एक प्लेयर्स, एक से दो प्लेयर्स आपको ऐसा जरूर करना है, ठीक है। एंड एक दो प्लेयर्स आपको हमेशा ड्रॉप करके चलना है बड़े। चार तो हमने ड्रॉप कर दिए, अब उसमें से भी जो परसेंटेज बढ़ते जाए या उसी में अल्टरनेट चेंज करके कि किसी में एक को इन करा, एक को आउट करा, एक हैवी परसेंटेज बाहर कर दिया सत्तर वाला तो एक दस परसेंट वाला इन कर लिया, किसी में दूसरा सत्तर वाला आउट कर दिया तो दूसरा सत्तर वाला दस परसेंट वाला इन कर लिया, बीस परसेंट वाला, ठीक। इस तरीके से हमें कैप्टन वाइस कैप्टन फिक्स रखना है, ठीक है। सपोज फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूँ, इंडिया ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ है, विराट कोहली कैप्टन बना दिया हम लोगों ने, ठीक है। विराट कोहली के दूसरा ग्लेन मैक्सवेल, हार्दिक पांड्या, रोहित शर्मा, ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है। अब आपको चारों कैप्टन्स के साथ इनको अल्टरनेट करना है। विराट कोहली के साथ एक बार मैक्सवेल की टीम बनाना है, ठीक है, एक बार हार्दिक पांड्या की, एक बार रोहित शर्मा की, तीनों। अब बची जो चौथी, तो चौथी पिच कंडीशन देख के, पिच अगर वो रही है पेसर सपोर्टिव पिच है, अगर पेसर सपोर्टिव पिच हुई तो एक बॉलर को लेके चलना जो पेसर हो, ठीक है। अगर स्पिनर हो तो एक बॉलर को वाइस कैप्टन लेके चलना जो स्पिनर हो, ठीक है। ऐसे मैक्सवेल के, जब मैक्सवेल की टीम बनाइए तो मैक्सवेल को कैप्टन बनाइए तो एक विराट कोहली को वाइस कैप्टन, हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन, रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन, ये एक बॉलर के लिए वाइस कैप्टन। हाँ, बॉलर के साथ ऑलराउंडर भी हो सकता है अगर वो पेसर्स है, ठीक है, क्योंकि हम लोग बॉलर्स को लेकर चलेंगे एक टी ट्वेंटी में स्पेशल, क्योंकि टी ट्वेंटी में अगर कोई बॉलर तीन विकेट्स ले लेता है तो वो समथिंग बैट्समैन के और पचास से साठ रन की बराबरी कर जाता है ईजिली, क्योंकि एक आध कैच फिर हो ही जाता है उसका लकीली, है ना। तो इस हिसाब को लेके चलेंगे हम लोग भी। बॉलर्स को केवल अंडर एस्टिमेट नहीं करना, खासकर टी ट्वेंटी में, ठीक है। तो इस हिसाब हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे चार चार को लेके, ठीक है। चार प्लेयर्स ड्रॉप हैं, चार कैप्टन हो गए और चार लोग सोलह टीम्स बन गई हमारी। अब बची चार टीम्स। चार टीम्स बॉलर्स के हिसाब से बनेगी। अगर पेसर सपोर्टिव पिच है तो चारों बॉलर्स को आप जो पेसर्स हों उनको आप वाइस कैप्टन बनाएंगे, ठीक है ना। इससे क्या बेनिफिट निकलेगा, मैं आपको बेनिफिट बताता हूँ। अगर हमारे चार में से तीन प्लेयर्स नहीं चलते, ठीक है, और अब कुछ लोग क्या करेंगे, रोहित शर्मा को लेके कैप्टन बना देंगे केवल, ठीक है। अगर चार में से तीन प्लेयर्स भी हमारे नहीं चलते हैं तो हमने बहुत बड़ी लीड ली, हम लोगों से अस्सी परसेंट आगे हो गए समझ लीजिए, ठीक है। अब हमारी टीम अंदर तो विनिंग जोन में तो आ गई, ठीक है। अब जो चार प्लेयर्स हैं, अब चार प्लेयर्स में से अगर हमारा एक भी प्लेयर्स अच्छा चलता है तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं कि हम उसमें जीएल विन कर सकते हैं। एक नहीं, चार ऑप्शन है हमारे पास कि चार में से हम एक जी ऑप्शन है कि हम जीएल विन कर सकते हैं। क्योंकि सपोज़ आपने हार्दिक पांड्या को कैप्टन बनाया तो हार्दिक पांड्या के साथ हमारे साथ रोहित शर्मा भी कैप्टन है, विराट कोहली भी वाइस कैप्टन है, एंड एक बॉलर भी वाइस कैप्टन है, एंड ग्लेन मैक्सवेल भी वाइस कैप्टन। मतलब तो हम चार ऑप्शन लेके चल रहे हैं वाइस कैप्टन में। अगर ये चलता है तो हमारे पास चार ऑप्शन है, समझ रहे हैं आपके नहीं। तो इस तरीके की प्रिडिक्शन लेके चलना। एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं हम लोग, एग्जाम्पल लेंगे इंटरनेशनल मैचेस एशिया कप जो होगा पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका, ठीक है। अगर आप Dream11 अच्छा अमाउंट विन करना चाहते हैं ना, तो हमारी फाइव tips and tricks की जो वीडियो है बिल्कुल आप देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बेल आइकॉन पे क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। अगर आप Dream11 head to head grand league किसी भी टाइप्स की विनिंग करना चाहते हैं तो वो वीडियो आपके लिए बहुत सपोर्ट करेगी एंड आपको उसको पूरी वॉच कीजिए तो काफ़ी हेल्प मिलेगी आपके लिए, ठीक है। तो ओपन करते हैं हम अपना एशिया कप का जो ड्रीम टीम है, हम ड्रीम टीम से ही कंपेयर करेंगे क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि हमारी भी ड्रीम टीम लगे, तो हम लोग ड्रीम टीम से ऑल टाइम कंपेयर करके चलते, ठीक है। तो एशिया कप का, अगर आपने एशिया कप की हमारी आप वीडियो डली है फाइनल की प्रिडिक्शन जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि किस लेवल की प्रिडिक्शन थी हमारी, ठीक है। एंड जो जो कहा वो लगभग एट्टी परसेंट के समथिंग, नाइन्टी परसेंट के समथिंग हम लोग ट्रू पे लेके आए, ठीक है ना। देखिए हमारे फोर प्रिडिक्शन जो हम लोगों ने ड्रॉप करे थे वीडियो में ही बताया था। फर्स्ट ऑफ वन हम लोगों ने बोला कुशल मेंडिस और मोहम्मद रिजवान को एक टीम में नहीं रखना, बिल्कुल नहीं। ड्रॉप करा था कुशल मेंडिस। यहाँ से पी निशंका, आपने देखा वो पी निशंका थे, वहाँ भी यहाँ से भी ड्रॉप थे। ये दोनों ये अस्सी परसेंट थे, कुशल मेंडिस अस्सी परसेंट, पी निशंका अस्सी परसेंट, क्योंकि ये पिछले पाकिस्तान के मैच में ही मार के आ रहे थे, ठीक है ना। सोचो कितना बड़ा हम लोगों ने ड्रॉप करा है परसेंटेज, ठीक है। दो प्रिडिक्शन ड्रॉप, यहाँ से फ़खर जमान फिफ्टी परसेंट था, वो ड्रॉप थे, तीन प्रिडिक्शन फ़खर जमान ड्रॉप एक तरफा, ठीक है। ऑलराउंडर सेशन में हाँ इफ्तिखार अहमद जरूर आउट ऑफ सिलेबस थे, बट इनका हम लोगों ने नहीं बोला था ड्रॉप करना सिलेक्शन का, ठीक है। यहाँ शादाब और मोहम्मद रिजवान में, सॉरी मोहम्मद नवाज में से एक प्लेयर्स लेके चलना। पेसर सपोर्टिव पिच थी तो शीकुल ने मस्ट पिक थे।
ठीक है। और बॉलर स्पिनर्स पेसर सपोर्टिव थी तो स्पिनर्स को हम लोगों ने पिक नहीं करा था। सोचो कितनी लीड ली थी हम लोगों ने, आप सोच सकते हैं, ठीक है ना। अब देखिए प्रिडिक्शन, जो अब बिल्कुल एक एक मेमोरी जो हम लोगों ने वहाँ नोट्स बनाए अब यहाँ रिवाइज करते हैं, ठीक है। दोनों ऑलराउंडर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना, ठीक है। टी ट्वेंटी में बहुत कम होता है क्योंकि ज़्यादातर एक तो चला ही जाता है जल्दी, तो दोनों को एक टीम में रखना ही नहीं है। वो तो यहाँ रिजवान बहुत अच्छे फॉर्म में थे, बाबर को भी बोला था कि आप केवल रखें कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं, क्योंकि चल सकते थे, फाइनल मैच था, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ नहीं थे, ठीक है। कितनी बड़ी बात है, यहाँ से भी कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं एंड श्रीलंका की तरफ से भी कैप्टन वाइस, कितनी लीड ले गए लोग, इन लोगों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया होगा, हम लोगों ने नहीं बनाया, कितनी बड़ी लीड लेके गए, है ना। एंड अब देखिए जो हम लोगों ने फोर कैप्टन्स की प्रिडिक्शन दी थी, कौन कौन थे। First of one Mohammad Rizwan थे, ठीक है। Second one Mohammad W Hasaranga, W Hasaranga को बोला था कि ज़्यादा ही बना दीजिए क्योंकि उससे पहले पहले भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करा था उन्होंने। And Sri Lanka Pakistan left off नहीं खेल पाती स्पिनर, ठीक है। And third one is Shadab और मोहम्मद रिजवान में से आप जो भी पिक करें उस, उसको बनाएं एक प्लेयर को, ठीक है, जिसको भी आप पिक करें उसको, क्योंकि ऑलराउंडर सेशन में विकेट भी एंड रन भी, ठीक है। एंड फोर्थ वन जो हम लोगों ने लेके चला था वो था एक पेसर, क्योंकि वहाँ पर दुबई के मैदान में पेसर्स काफ़ी इफेक्टिव हो रहे थे। तो एक बोला था, अगर आपने ध्यान दिया हो, ऑल पेसर्स को कैप्टन जरूर लेके चलना एक एक टीम में। तो जिसने अगर हसरंगा के साथ, कोई बड़ी बात नहीं है किसी की कि हसरंगा के साथ किसी ने हारिस रऊफ को बनाया होगा, नसीम शाह को भी लेके गया होगा, पी मधुशन को भी लेके होगा, ऑल पेसर्स लेके चलना था। तो यहाँ बहुत लीड ले गए, क्योंकि अगर आप खुद सी कुलरत्ने पेसर सपोर्टिव पिच थी, सी कुलरत्ने को भी लेके गए थे हम लोग, तो इससे बहुत फेवर मिलता है आप बड़े प्लेयर्स को, क्योंकि आप सोचो कि हम टुक्के में जीत जाएं तो टुक्के में नहीं जीत सकते ग्रैंड लीग, इसी तरीके से जीत सकते हैं आप। तो अब किसी न किसी के हसरंगा के साथ मधुशन आया होगा, हम करें फर्स्ट रैंक नहीं, टॉप हंड्रेड में भी अगर जब तक आपके अंदर, क्योंकि टेक्निक कभी भी फिट होती है, टुक्का फिट नहीं होता बार बार, टेक्निक ऑल टाइम फिट होगी, है ना। तो इस तरीके की हम लोग टीम डिज़ाइन करेंगे। जैसे मैं अभी आपको टीम डिज़ाइन ही करके बताता हूँ, वो हो गई इंडिया ऑस्ट्रेलिया सीरीज, ठीक है। ये इसको फुल सीरीज़ को कवर करेंगे हम लोग एंड बिल्कुल आप चैनल से जुड़ जाइए, ठीक है। अब देखिए चार कैप्टन निकाले हम लोगों ने, हार्दिक पांड्या, ये मैं एग्जाम्पल है, ये सिलेक्ट नहीं है, वो वीडियो में आपको पता चल जाएगा किनको हम लोग पिक करेंगे किसको drop. Glenn Maxwell, Rohit Sharma and Virat Kohli, ठीक है। ये चार प्लेयर्स हम लोगों ने पिक कर लिए। अब हार्दिक पांड्या के साथ एक बार लिए ग्लेन मैक्सवेल को वाइस कैप्टन, ग्लेन मैक्सवेल के साथ हार्दिक पांड्या वाइस कैप्टन, रोहित शर्मा के साथ Virat Kohli vice captain and Virat Kohli के साथ यानी जो फोर्थ प्लेयर बचे तो आप इसके साथ भुवनेश्वर कुमार, क्योंकि एक अगर पेसर सपोर्टिव पिच निकली तो एक बॉलर को लेकर चलेंगे। अब इनके साथ हमारी टीम्स बन जाएंगी, सोलह टीम्स बन जाएंगी। अब चार टीम्स बचेंगी तो अगर इंडिया साइड से दो इंडिया के फेवर में, दो इसके ऑस्ट्रेलिया के फेवर में, जिसमें आप बॉलर्स को कैप्टन लेके चलेंगे, बॉलर्स को, स्पेशली बॉलर्स को। अगर बॉलर्स को अच्छा करते हैं तो हमारे लिए बॉलर्स सपोर्टिव भी टीम्स है। अब देखिए इससे आप अंदाज़ा लगा दिए कि हमारे पास देखिए ऑलराउंडर सपोर्टिव पिच हो गई, टीम हो गई, बैटिंग सपोर्टिव टीम हो गई एंड बॉलिंग सपोर्टिव भी टीम हो गई। सिंपल कंडीशन में हमारे पास तीनों टाइप्स की टीम रेडी रखी है। अगर किसी टाइप का भी मैच होता है तो हमारे पास टीम्स रेडी हैं कि हम अच्छा अमाउंट बिल्ड करें, ठीक है ना। तो और अब इसके आगे दो टीम्स जब बनाएंगे तो हम लोग बॉलर सपोर्टिव टीम्स बनाएंगे अपनी, है ना। एक प्लेयर्स को हैवी को ड्रॉप करना है, एक न्यू प्लेयर्स को इन करना है अपनी टीम में। सिंपल कॉन्सेप्ट लेके चलेंगे अपन, क्योंकि मेथड्स से हम लोग ग्रैंड लीग्स विन कर सकते हैं, अदरवाइज टुक्के से हम लोग बिल्कुल ग्रैंड लीग्स विन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस तरीके की टीम हम लोग डिज़ाइन करेंगे। अगर आप बिल्कुल वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप ड्रीम टीम से ग्रैंड, Grand League में अच्छा अमाउंट बिल्ड करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप चैनल से जुड़ जाइए। हम लोग इसीलिए तरीके की प्रिडिक्शन देते हैं फुल डिस्क्राइब करके एंड किन किन प्लेयर्स को हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग ड्रॉपिंग मेथड पे बहुत विश्वास करते हैं, ठीक है। तो आप चैनल से नए हैं तो बिल्कुल जुड़ जाइए एंड वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू।